Netaji Subhash Chandra Bose ji का स्टैचू अनवील करा जाएगा अमर जवान ज्योति वॉर मेमोरियल फ्लेम पर, इंडिया गेट। और ट्वेंटी थर्ड जनवरी को netaji का वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी है। Shubhash Chandra Bose जो है वो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है उनका इस देश के इंडिपेंडेंस में। 2022 वर्ष 2022 जो है वो सेवेंटी फिफ्थ ईयर है इंडिपेंडेंस का। और ये आज़ादी हमें सिर्फ कुछ लोगों के स्वायत्तता से नहीं मिली है, इसमें कहीं ना कहीं बहुत से लोगों का कंट्रीब्यूशन है और किसी एक का नाम न गिनाना अपने आप में सही नहीं है। और बहुत फेमस में से एक हम कुछ कह सकते हैं कि netaji Subhash Chandra Bose, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू जी, सरदार पटेल जी, रानी लक्ष्मीबाई जी, भगत सिंह जी, बहुत से नाम, मंगल पांडे और भी कई सारे नाम हैं। तो आज हम Shubhash Chandra Bose जी के बारे में देखते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं उनके जीवन से जुड़ी बातों का, जो हम आज अपने जीवन में उन चीज़ों को उतार सकते हैं और इस देश को एक नए ग्रोथ पर लेकर के जा सकते हैं अपने वतन को। Netaji Subhash Chandra Bose जी का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे में 1897 कटक ओडिशा में होता है। और साथ ही netaji जो हैं वो कहीं ना कहीं प्रेसिडेंसी कॉलेज में उनको एडमिशन मिल जाता है कलकत्ता में, और उस कॉलेज से कहीं ना कहीं उनको बहिष्कृत कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है सन 1916 में, क्योंकि वो काफ़ी नेशनलिस्ट एक्टिविटीज़ में संलिप्त पाए जाते हैं। उनके दिमाग में हमेशा नेशन को लेकर के ज़्यादा चल रहा होता है, एजुकेशन बिल्कुल, लेकिन साथ-साथ नेशन का भला। और इसके बाद में वो स्कॉटिश चर्चेस कॉलेज में ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं। इसके बाद में कहीं ना कहीं वो यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज चले जाते हैं इंग्लैंड में, और वहाँ जाकर के वो indian सिविल सर्विस की तैयारी करते हैं। 4 साल की पढ़ाई होती थी उस वक्त और लंदन में ही एग्ज़ाम हुआ करता था। किन्हीं भारतीय का सिलेक्शन होना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती थी। और उस वक्त सिर्फ 7 महीनों में netaji Subhash Chandra Bose ने indian सिविल सर्विस का एग्ज़ाम क्लियर करा और चौथा रैंक उनको मिला। लेकिन कहीं ना कहीं हिंदुस्तान में उस वक्त बहुत ज़्यादा प्लेग छाया था, हैज़ा, मलेरिया, ये सारी जो केसेस हैं बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही थी, भुखमरी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही थी। 2.5 लाख के आसपास की आबादी जो है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होने को आ गई थी। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए netaji को लगा कि नहीं, कहीं ना कहीं वो इस लाल रेड कारपेट को नहीं ले सकते, वो इस मखमल को नहीं चुन सकते हैं अगर उनके देश को उनकी ज़रूरत है। और उस indian सिविल सर्विस जॉब को उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। उस वक्त, जिस वक्त अपने आप में किसी indian का होना बहुत बड़ी बात होती थी, लेकिन उस वक्त उन्होंने तय किया कि नहीं, वो उन ब्रिटिशर्स के साथ काम नहीं कर सकते। और वह अपने आप में इतनी बड़ी बात हो चुकी थी कि वह न्यूज़पेपर में आ चुकी थी। और लंदन से वापस जब वो मुंबई आए तो उन्होंने देखा कि उनके लिए हज़ारों लोगों की भीड़ इकट्ठा थी जो उनसे मिलना चाहते थे कि भाई ऐसा कौन इंसान है।
जो इंडियन सिविल सर्विस जैसे रेप्यूटेड पोस्ट को छोड़ करके यहाँ कहीं ना कहीं मखमल को छोड़ करके कांटों में रहने के लिए आ रहा है। और फिर bose को लगता है कि कहीं ना कहीं सिर्फ एक छोटी सी इंडियन सिविल सर्विस की जॉब छोड़ करके अगर मुझे हज़ारों की भीड़ का सहारा मिल रहा है, तो अगर मैं इस देश के लिए वाकई कुछ करना चाहता हूँ तो यह सब भारतवासी एक होकर के हम अपनी आज़ादी के लिए लड़ाई कर सकेंगे। और कहीं ना कहीं नेशनलिज्म जो है वो उनमें उबाल भरता गया। अब इसके बाद में कहीं ना कहीं netaji Shubhash Chandra bose जो हैं उनको उस वक्त कहीं ना कहीं all India national youth Congress का लीडर बनाया जाता है और वो बहुत ही बुद्धिजीवी, इंटेलेक्चुअल होते हैं, बहुत ही विजनरी, दूरगामी सोचते हैं और इन सब के चलते कहीं ना कहीं उनका जो थॉट प्रोसेस है वो बहुत ही अच्छा रहा है। और इसके चलते netaji Shubhash Chandra bose जो हैं वो अब आ जाते हैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में और वो मोहनदास करमचंद गांधी यानी कि महात्मा गांधी जी का समर्थन करते हैं, जो कि अपने आप में एक नॉन वायलेंट ऑर्गेनाइजेशन क्लेम करते थे। bose जो हैं वो कहीं ना कहीं एडवाइस करते हैं netaji bose को एडवाइस करा गया था गांधी जी के द्वारा कि चितरंजन दास जो सी आर दास हैं, एक पॉलिटिशियन बंगाल में, उनके साथ वो रहें और सेम वैसा ही उन्होंने किया। इसके साथ ही कहीं ना कहीं उनको कैलकाटा म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट कर दिया जाता है shubhash chandra bose को। और इसके अलावा 1927 आते आते हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं मतलब जवाहरलाल नेहरू जी भी पिक्चर में आ जाते हैं, क्योंकि मोतीलाल नेहरू जी जो हैं वो अब नहीं रहते हैं। तो इसी के साथ में अब गांधी जी और कहीं ना कहीं लॉर्ड इरविन के बीच में 1928 में गांधी इरविन पैक्ट होता है, जहाँ पे इरविन कहते हैं कि हम डोमिनियन स्टेटस भारत को देंगे और ये सेशन कलकत्ता में कंडक्ट कराया जाता है। अब डोमिनियन स्टेटस की बात माने तो डोमिनियन स्टेटस के तहत जो फॉरेन ट्रेड होता है, विश्व स्तर पर जो ट्रेड होता है, मिलिट्री पावर जो होता है, कहीं ना कहीं जो हमारा मिलिट्री सैन्य शक्ति जो है वो जो हमारा पावर होगा डिफेंस से जुड़ा हुआ, वो सब के सब ब्रिटिशर्स के ही हाथ में होगा, यानी कि काफ़ी हद तक पावर अभी भी ब्रिटिशर्स के ही पास होगा। और ये चीज़ के खिलाफ थे shubhash chandra bose जी, क्योंकि उनका मानना ये था कि अगर आज़ादी मिल रही है तो आज़ादी पूर्ण रूप से होनी चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। लाहौर सेशन 1929 पूर्ण स्वराज की मांग करी जाती है, क्योंकि डोमिनियन से संतुष्ट हम नहीं रहने वाले हैं। और उनका ये मानना जो होता है कि कहीं ना कहीं नरम दल यानी कि मॉडरेट्स के तहत अगर हम नरम दल से पेश आते रहेंगे तो ये अंग्रेज़ हम पर हुकूमत चलाते ही रहेंगे। और इस चीज़ को कहीं ना कहीं पूरी तरीके से समझ चुके थे netaji Shubhash Chandra bose जी। और 1939 में फिर प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस देखने को मिलता है और 1938 का ऑलरेडी हरिपुरा का जो सेशन होता है वो shubhash chandra bose जीत कर आते हैं। और इसके बाद में 1939 का जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होता है तो अगेन shubhash chandra bose जो हैं वो खड़े होते हैं। और साथ ही इस बार महात्मा गांधी जी अपने कैंडिडेट को, जो कि साउथ इंडिया से एक हैं, पट्टाभी सीतारमैया जी, उनको खड़े करते हैं इस इलेक्शन में कंटेस्ट करने के लिए। और गांधी जी ऐसा कहते हैं कि अगर सीतारमैया को आप जिताते हैं तो आप मुझे जिता रहे हैं, अगर उनकी हार होती है तो आप मुझे हरा रहे हैं।
और उस वक्त इतना ज़्यादा Shubhash Chandra Bose जी फेमस थे कि कहीं ना कहीं Shubhash Chandra Bose जी जो हैं वो पट्टाभी सीतारमैया को उस इलेक्शन में हरा देते हैं और इससे महात्मा गांधी जी नाखुश रहते हैं। ऐसा नहीं है कि महात्मा गांधी जी पसंद नहीं करते थे bose को, लेकिन कहीं ना कहीं वो पीस चाहते थे, जबकि bose का मानना यह था कि वायलेंस से हम आज़ादी लेंगे। और इस वजह से कहीं ना कहीं महात्मा गांधी जी जो हैं वो कहते हैं Shubhash Chandra Bose को कि आप रिज़ाइन कर दो, और वैसा ही कुछ वो करते हैं। वो इतना गुरु, इतना आइडल मानते थे गांधी जी को कि उन्होंने अपना त्यागपत्र उनको दे दिया और इसी के साथ वो कांग्रेस से बाहर निकल जाते हैं और एक नई पार्टी बनाते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक नामक, और उस ऑर्गेनाइजेशन को वो आगे लेकर के चलते हैं। इसके बाद में कहीं ना कहीं उनको समझ आ जाता है कि देश में रह कर के देश का विकास कर पाना, क्योंकि नरम दल के महात्मा गांधी जी का जो विचारधारा था उनके साथ उनका तालमेल नहीं बन रहा था, तो वो अब ग्लोबल अलायंस के ओर निकल पड़े कि हम वर्ल्ड को इकट्ठा करें। और इस चीज़ के लिए ऑलरेडी वर्ल्ड वॉर टू चालू होने वाला था और netaji Shubhash Chandra Bose जी का ये मानना था कि हमें इस परिस्थिति का फ़ायदा उठाना चाहिए और अंग्रेज़ों पर दबाव डालना चाहिए। लेकिन गांधी जी कहते थे कि नहीं, दुश्मनों का साथ हमें नहीं छोड़ना है, वो भी उनके विषम परिस्थितियों में। और वर्ल्ड वॉर टू में दो गुटों के बीच लड़ाई होने वाली होती है, एक्सिस अलायंस और अलाइड पावर्स। सेम ये वर्ल्ड वॉर वन में भी होते हैं। तो एक्सिस में जर्मनी, इटली, जापान होते हैं, जबकि अलाइड में इंग्लैंड, फ्रांस, पोलैंड, यूएस और सोवियत यूनियन होते हैं, जो कि वर्ल्ड वॉर वन में भी यही जीतते हैं। अब यहाँ पर Shubhash Chandra Bose जो होते हैं वो कहीं ना कहीं उनको पता होता है कि अब इनके लिए इनको जर्मनी का साथ चाहिए। वो हिटलर के बारे में बहुत सुने होते हैं और वो जर्मनी के साथ के लिए निकल पड़ते हैं। तो ऐसा जब भी उनको करना होता है तो वो इसके लिए अपने एक मित्र का सहारा लेते हैं और वो पाकिस्तान के पेशावर से रहते हैं और वो इनको सोवियत यूनियन यानी कि यूएसएसआर, रशिया जो आज का देश है, वहाँ तक छोड़ते हैं और फिर वहाँ से जर्मनी वो जाते हैं। तो इस तरीके से जब वो वहाँ जाते हैं तो वो हिटलर से मिलने के लिए जाते हैं और जब वो हिटलर से मिलने के लिए जाते हैं तो वो देखते हैं कि कहीं ना कहीं हिटलर एक आते हैं और वो कहते हैं कि मैं हाथ बढ़ाते हैं मिलाने के लिए, नमस्कार मैं ही हिटलर हूँ। और bose कहते हैं कि स्वागत है, लेकिन मैं हिटलर से मिलने के लिए आया हूँ। और ऐसा ही तीन चार इंसान आते हैं जो अपने आप को हिटलर बताते हैं, लेकिन Shubhash Chandra Bose जो है वो समझ जाते हैं कि ये हिटलर नहीं है, वो उनके बहरूपिये हैं। और ये सिर्फ पूरी दुनिया में किसी को नहीं पता होता था, क्योंकि हर कोई उन्हीं को हिटलर मान लेता था, क्योंकि हिटलर को जान का खतरा बना होता था। तो हिटलर खुद में भी दंग रह गए कि ये कैसा इंसान आया जिसने वाकई इस चीज़ को पकड़ लिया। तो वो वापस आते हैं, खुद ही आते हैं इस बार। और इस बार जब वो आते हैं तो वो कहते हैं बताओ क्या काम है मुझसे। तो Shubhash Chandra Bose जी तुरंत विनम्र निवेदन करते हैं कि नमस्कार, मैं Shubhash Chandra Bose, मैं भारत से आया हूँ और आपसे मिलकर बड़ा खुश हुआ हूँ मैं, और मुझे आपका साथ चाहिए।
तो फिर हिटलर जो है वो कहते हैं ये सब तो छोड़ो, मैं साथ तो ठीक है, लेकिन ये बताओ कि मेरे बहरूपिये को तुमने कैसे पहचान लिया और मुझे तुम कैसे मान लिया कि मैं हिटलर हूँ। तो फिर Shubhash Chandra Bose जी कहते हैं कि आपके बहरूपिये जो आए थे वो पहले ही हाथ मिला रहे थे, जबकि मैं भारत से आता हूँ जो कि एक परातंत्र, अभी एक डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, मैं उस देश का नागरिक हूँ और मैं वहाँ से आ रहा हूँ, लेकिन ये पहले हाथ बढ़ा रहे थे, मैं आपके शरण में आया हूँ ना, लेकिन आप आपने हाथ नहीं बढ़ाया, मैंने विनम्र निवेदन किया। तो ये सुन करके हिटलर भी मान गए कि वाह क्या बुद्धिजीवी इंसान हो यार तुम, मतलब ग्रेट। और इस चीज़ का कहीं ना कहीं हिटलर जो है वो बड़े खुश हुए इस चीज़ से। और साथ ही हिटलर जो हैं उनसे जब वो मिलते हैं तो इसके बाद में हिटलर 4000 वॉर के जो प्रिजनर्स हैं उनको रिलीज़ कर देते हैं और उनसे Shubhash Chandra Bose आज़ाद हिंद फौज बनाते हैं। और इसी के साथ में हिटलर जो है वो कहते हैं कि देखिए जर्मनी तो भारत से बहुत दूर पड़ जाएगा, आप एशियाई मुल्क हो, आप जापान का साथ लो, जापान भी हमारे एक्सिस अलायंस का ही हिस्सा है और जापान भी ब्रिटेन के खिलाफ ही है, आप उनका समर्थन लो। और इसके लिए फिर उन्होंने अपने विशेष पनडुब्बी से उनको सुमात्रा, जो कि इंडोनेशिया का एक आइलैंड है, वहाँ तक भेजते हैं और फिर वहाँ से वो फ़्लाइट से जापान जाते हैं। और जापान जब वो जाते हैं तो जापानीज़ प्राइम मिनिस्टर से जब वो मिलते हैं, जो कि टोक्यो में समिट होता है, तो वो बड़े इन्फ्लुएंस्ड हो जाते हैं जापानीज़ पीएम Shubhash Chandra Bose से मिल करके, क्योंकि bose जो है वो कहते हैं एशिया जो होना चाहिए वो एशियाई लोगों के लिए होना चाहिए, ये कहाँ विदेशी मुल्क हम पर शासन कर रहे हैं, हम आप दोनों भगवान बुद्ध के स्पिरिचुअल ज्ञान का हम प्रकाश करते हैं, तो हम कहाँ इन अंग्रेज हुकूमत के चक्कर में लगे पड़े हैं। और इससे कहीं ना कहीं जापान के जो पीएम होते हैं वो बड़े इम्प्रेस्ड हो जाते हैं और कहीं ना कहीं वो भी अपने साथ को आमंत्रित कर देते हैं। लेकिन bose को पता होता है कि सिंगापुर जो है वहाँ से जापान सिंगापुर के बीच कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो bose जो है वो प्रपोज करते हैं कि 85,000 ब्रिटिश सोल्जर्स सिंगापुर में हैं, जिस 85,000 में से 45,000 indian सोल्जर्स हैं। तो Shubhash Chandra Bose कहते हैं कि जब आप बॉम्ब गिराएं सिंगापुर में तो आप बॉम्ब के साथ पर्चे भी गिराइए, पैम्फलेट्स भी गिराइए, जिन पर्चों में आप लिखिए कि कब तक हम भारतीय अंग्रेज़ों की हुकूमत करते रहेंगे, अंग्रेज़ों का गुलाम बनकर रहेंगे। आप इंग्लिश में, तमिल में, हिंदी में, सभी भाषाओं में लिखवाइए और अवगत कराइए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। आप देखिए कि वो बिल्कुल छोड़ करके बगावत करने को तैयार हो जाएंगे। और वैसा ही कुछ हुआ, बगावत भी हुई और सिंगापुर जो है वो आज़ादी मिली और जापान सिंगापुर को टेक ओवर कर पाने में कामयाब हुआ। और इस वजह से जापान जो है वो साथ देने को तैयार हो जाता है आज़ाद हिंद फ़ौज का। और इसके बाद में आज़ाद हिंद फ़ौज के जो सोल्जर्स होते हैं वो बर्मा की तरफ आक्रमण करते हैं, बर्मा से होते हुए मणिपुर की तरफ जाते हैं और मणिपुर में Shubhash Chandra Bose के स्वायत्तता में सर्वप्रथम बार भारतीय तिरंगे को लहराया जाता है हिंदुस्तान के ही ज़मीन पर।
और तब कहीं ना कहीं Shubhash Chandra Bose जो हैं वो इस गाने को गाते हैं कि जदि तोर डाक सुने केउ ना आसे तबे एकला चलो रे, यानी अगर आप का कोई सुन नहीं रहा है, कोई बात नहीं, आपके बुलाने पर कोई आपका नहीं सुना तो आप अकेले चलिए, क्योंकि जहाँ गांधी जी और इनसे नहीं जम पा रही थी, वहीं इन्होंने जर्मनी का, जापान का साथ लिया, ग्लोबल अलायंस बनाया और पहली बार इस देश में इस हिंदुस्तानी मिट्टी पर भारतीय तिरंगे को लहराया, उसके परचम को लहराया। साथ ही मोहम्मद अली जिन्ना जो थे, उनका भी यही मानना था कि Shubhash Chandra Bose अगर इस देश के लीडर बने तो फिर हमें कोई नया पाकिस्तान नहीं चाहिए। इतने इन्फ्लुएंशियल लीडर Shubhash Chandra Bose रहे हैं। शायद पाकिस्तान का जन्म होता ही नहीं अगर Shubhash Chandra Bose as a leader इस देश के रहे होते, क्योंकि Shubhash Chandra Bose की अगर हम बात कर ले तो कहीं ना कहीं जैसा कि हमने बताया वो काफ़ी इंटेलेक्चुअल, बुद्धिजीवी, काफ़ी जीनियस पर्सनालिटी, काफ़ी विजनरी, दूरगामी तक सोचने वाला इकोनॉमिस्ट। उनको इस देश का इंडस्ट्रियलाइजेशन किस तरीके से करना है, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ किस तरीके से होनी चाहिए, सब कुछ पता था। कहीं ना कहीं ब्यूरोक्रेसी, क्योंकि वो खुद एक indian सिविल सर्विस एग्जाम जिसमें चार साल लगता है वो सात महीने में क्लियर कर लिए। सोशल सिविक्स, समाज में किस तरीके से समाज का भला करना है, डिप्लोमेसी, किस तरीके से हमें जियोपॉलिटिकल पार्टनरशिप्स बनाने चाहिए नेशंस के हिसाब से, हर तरीके से Shubhash Chandra Bose उन चीज़ों को समझते थे, भली भांति जानते थे। लेकिन परिस्थितियां अनुकूल कब होती हैं? 1945 का समय होता है जब एटॉमिक बॉम्ब्स गिराए जाते हैं हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर, जापान के, यूएसए के द्वारा। और इसी के बाद में कहीं ना कहीं इस्टाब्लिश किया जाता है first all women infantry combat unit Shubhash Chandra Bose ji के द्वारा, जो रानी लक्ष्मीबाई ब्रिगेड के नाम से जाना जाता है। और इसी के पश्चात एक दुखद घटना ये होती है कि 1945 के प्लेन क्रैश में, जो कि ताइवान में होता है, जब Shubhash Chandra Bose यूएसएसआर जाते हैं रशिया का समर्थन लेने के लिए, उस वक्त का यूएसएसआर का समर्थन लेने के लिए, और उस दौरान उनका ताइवान में प्लेन क्रैश में मृत्यु हो जाती है। खैर वो एक अलग टॉपिक है कि उनकी डेथ, क्योंकि वो एक अलग मिस्ट्री है कि उनकी डेथ प्लेन क्रैश में हुई थी या नहीं। लेकिन इससे पूरे देश में एक बार को शोक का मातम आ चुका था, शोक का कहीं ना कहीं पूरे देश में व्यापम देखने को मिल सकता है, क्योंकि हर एक के चेहरे पर वो एक शिकन सी थी, क्योंकि Shubhash Chandra Bose ने वो हिम्मत भर दी थी, वो साहस भर दी थी। इवन दुनिया के लीडर्स भी इस चीज़ को बड़े ही मतलब एक नकारात्मक तरीके से ले रहे थे। हालांकि उसकी जो इफेक्ट थी वो देखने को मिल चुकी थी, क्योंकि रॉयल नेवी जो था उसमें बगावत देखने को मिला, इवन रॉयल एयरफोर्स और आर्मी जो था ब्रिटेन का उसमें भी बगावत देखने को मिला। और ब्रिटेन के पास महज चालीस हज़ार सोल्जर्स थे, जबकि indian सोल्जर्स की बात कर ले तो पच्चीस लाख आबादी के सोल्जर्स थे। तो कहीं ना कहीं अब उनको लगने लग गया था कि हम अब टिक नहीं पाएंगे, क्योंकि अब ये इकट्ठा हो चुके हैं, अब ये अपने इंडिपेंडेंस के लिए, अपने आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। और इसके बाद में कहीं ना कहीं घोषणा कर दी जाती है भारत को आज़ाद करने के लिए। और क्लीमेंट एटली, जो कि प्रधानमंत्री रहते हैं ब्रिटेन के 1945 से 1951 तक, 45 से 51 तक, उनका मानना ही यही होता है कि मॉडरेट्स का हम पर कोई इफेक्ट नहीं होता, नरम दल का हम पर कोई इफेक्ट नहीं होता। हम तो ये जो आप कह सकते हो Shubhash Chandra Bose और बहुत सारे लीडर्स जो कहीं ना कहीं उस तरीके से मतलब एक प्रेशर बनाते गए, जिसकी वजह से हमें ये चीज़ को मतलब इंडिपेंडेंस को सौंपना पड़ा। और Shubhash Chandra Bose जो कि अपने आप में बहुत ही बेहतरीन लीडर, अगर इस देश में और ज़्यादा समय तक रुके होते शायद वो देश के प्रधानमंत्री भी होते, शायद ये देश का इकोनॉमिक पॉलिसीज़ और बेहतर होता, शायद हम कहीं ना कहीं अपने देश को एक अच्छे फॉरेन पॉलिसी के साथ देखते। खैर, अगर उनके डेथ मिस्ट्री की बात कर लेते हैं, उनके डेथ मिस्ट्री से जुड़े काफ़ी सारे कमिटीज़ बनाए गए। शाहनवाज कमेटी 1955, जिसने ये बताया कि उनकी डेथ प्लेन क्रैश में ही होती है। इवन खोसला कमीशन 1970, वो भी यही कहते हैं कि उनकी डेथ प्लेन क्रैश में होती है। मुखर्जी कमीशन 1999, जो कि कहती है अनसेटिस्फैक्ट्री फाइंडिंग, उनको कुछ मिलता ही नहीं है जो वो जवाबदेही हो सके। साथ ही साथ विष्णु सहाय कमीशन भी बनाया जाता है, जो कहती है कि गुमनामी बाबा तो नहीं थे netaji, क्योंकि ये तक लोगों का मानना था कि कोई कह रहा था गुमनामी बाबा बन गए हैं, कोई कह रहा था वापस वो भारत चले आए हैं, कोई कह रहा था कि मतलब वो विदेश में ही रह गए हैं। तो बहुत सारी बातें हुई। कभी गवर्नमेंट के भी आर्टिकल्स आए लेकिन वो उस तरीके से नहीं आए रिपोर्ट्स, कभी डीएनए टेस्टिंग भी नहीं कराई गई उनकी, जो कहीं ना कहीं वो, अ, बोन के जो पार्शियल्स रिमेनिंग्स रहे हैं उसकी कभी डीएनए टेस्टिंग भी नहीं कराई गई। तो बहुत सारी बातें हैं। इवन कोलकाता के जो ब्रिटिश गवर्नर जनरल रह चुके थे उनका ही यही मानना था कि अगर हर ब्राउन इंसान जो है वो एक मुट्ठी भर भी रेत ले ले और हम पर फेंकने लग जाए तो हम अंग्रेज उस पर दब जाएंगे। तो ये मानना था ब्रिटिशर्स का भी, और इस पॉलिसी को बेहतरीन तरीके से neta Shubhash Chandra Bose ने अपनाया। और neta Shubhash Chandra Bose से जुड़ा एक हिंट हमने ये भी देखा कि पंडित नेहरू जी यानी कि Jawaharlal Nehru, prime minister of India, उनकी जो बहन विजय लक्ष्मी पंडित जो एम्बेसडर रह चुकी हैं यूएसएसआर के लिए भारत के तरफ से, तो उन्होंने भी मतलब लोकल्स वहाँ के जो थे तो उनका ये कहना था कि एक बार जब वो अपने स्पीच में थी तो उस दौरान उन्होंने कहा कि मैं वो एक बात जानती हूँ जो आज मैं अगर इस, अ, फोरम पे इस बात को कहूँ तो शायद भारत जो है वो 1947 15 अगस्त की खुशी से ज़्यादा खुशी उसको मिलेगा। खैर वो बात ज़्यादा डिटेल में बताई नहीं गई और इस वजह से कहीं ना कहीं हमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं पता है। इवन bose जी के फैमिली के तरफ से भी बार-बार डिमांड उठता है उनके डीएनए वगैरह कराने का, साथ ही साथ मतलब कमीशंस जो हैं वो भी कुछ क्लियर इंडिकेट नहीं देते हैं। अब क्या बात है हम नहीं जानते हैं, लेकिन हम बस इतना कहना चाहते हैं कि 23 जनवरी आज हम संकल्प लेते हैं कि netaji Shubhash Chandra bose से जुड़ी जो भी बातें हमने सीखी हैं, जो भी हम कर सकते हैं अपने इस देश के लिए, ना सिर्फ सेवेंटी फिफ्थ ईयर इंडिपेंडेंस का ये देश इस तरीके से ही रहे, हमें बहुत तरीक़ों से देश को आज़ादी दिलवानी है। फिर चाहे वो आज भी जो रेप के केसेस हैं, जो कहीं ना कहीं रॉबरी के केसेस हैं, जो कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट है, जो कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम उस तरीके से नहीं है, हेल्थ सिस्टम उस तरीके से नहीं है, तो हर तरीके से हमें इस देश को आगे लेकर के जाना है, हर तरीके से हमें इस देश के लिए कुछ करना है और कुछ बेहतर बनना है। और Shubhash Chandra Bose जी को याद करते हुए आइए एक उनसे जुड़ा कोट देखते हैं कि one individual may die for an idea but that idea will after his death incarnate itself in a thousand lives. तो वैसा ही कुछ हुआ, उनकी मृत्यु तो ज़रूर हो गई, लेकिन उनकी जो थॉट प्रोसेस थी वो लाखों करोड़ों भारतीय के अंदर में है और आज भी हम उनके इस थॉट प्रोसेस को लेकर के आगे बढ़ते हैं और इस देश के लिए कुछ अच्छा करते हैं। जय हिंद and thank you so much.